डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कर्क यानी कि कैंसर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि ये वीडियो है कर्क के अप्रैल 2023 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा कर्क के लिए आने वाला महीना, क्या-क्या प्रमुख बदलाव आ सकते हैं, क्या-क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हो सकती हैं, इन सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे। जो मेरा मासिक राशिफल होता है वो जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि जनरल प्रेडिक्शंस, कौन-कौन से योग बन रहे हैं, career, business, income, investment, love life, married life, students, सेहत, इन सभी को मैं इसमें कवर करता हूं और कुछ उपाय भी अंत में अवश्य बताता हूं। कहाँ से देखें राशिफल? देखिए, लग्न राशि से और चंद्र राशि से टेक्निकली अलग-अलग राशिफल नहीं बन सकते। आपको ये समझना होगा कि राशिफल सामान्य विश्लेषण होते हैं, आपकी पर्टिकुलर कुंडली के विश्लेषण नहीं होते। इसलिए जो भी राशिफल होते हैं वो केवल सामान्य आधार पर दिए जाते हैं और केवल ग्रहों की गोचर स्थिति पे होते हैं। राशिफल एक गाइडलाइंस होती है। मेरे हिसाब से अगर आपका लग्न करके हर आप लग्न से ऑब्जर्व करते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जिनको अपना लग्न नहीं पता वो राशि से ऑब्जर्व कर सकते हैं। इन शॉर्ट, अगर आपका लग्न कर्क है, राशि कर्क है, दोनों ही इस राशिफल को देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं कर्क के आने वाले महीने के मासिक राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। शुरुआत जनरल प्रेडिक्शन से करते हैं और सबसे पहले लग्न को ही देखेंगे। लग्न पर बृहस्पति का प्रभाव रहेगा, क्योंकि आपके लग्न को बृहस्पति देखेंगे 22 तारीख तक। आपके भाग्य स्थान में बैठकर भाग्य स्थान के स्वामी के स्वरूप में उनकी दृष्टि लग्न पर बहुत अच्छा प्रभाव देगी। भाग्य का साथ आपको भरपूर मिलेगा। कुछ नई शुरुआत करने के लिए, जीवन में बदलाव लाने के लिए, रुकावटों को दूर करने के लिए और इवन आध्यात्मिक दृष्टिकोण से भी बृहस्पति का ये जो प्रभाव है आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और किसी ग्रह का डायरेक्ट इंपैक्ट लग्न पर इस महीने नहीं रहेगा और 22 तारीख के बाद बृहस्पति की दृष्टि भी आपके लग्न से हट जाएगी। ये जो महीना है ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि बृहस्पति का राशि परिवर्तन इस महीने हो रहा है और बृहस्पति आपके भाग्य स्थान के स्वामी हैं और आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण ग्रह हैं। बृहस्पति जैसे ही 10वें स्थान में आ जाएंगे, आप ये समझिए कि आपके जीवन की एक नई पटकथा लिखी जाएगी, आपके जीवन की एक नई जर्नी स्टार्ट होगी, स्पेशली करियर के दृष्टिकोण से। देखिए, जो बृहस्पति हैं ये अपनी पूरी एक लंबी जर्नी खत्म कर कर वापस आ रहे हैं। सभी के जीवन में जहां जहां बृहस्पति इस साल अपना राशि परिवर्तन करेंगे, उनको उस एरिया के संबंध में कुछ नया करने को मिलेगा, कुछ नया दिखाने को मिलेगा, कुछ नया एक्सपीरियंस करने को मिलेगा।
तो आपके लिए बृहस्पति आपके दसवें स्थान में आ जाएंगे 22 तारीख को और आपके करियर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये महीना रहने वाला है। हाँ, 22 तारीख के बाद सिर्फ 8 ही दिन बच जाते हैं अप्रैल में, तो मैं ये नहीं कह रहा कि सब कुछ ही 8 दिनों में हो जाएगा, लेकिन एक नए जीवन की करियर के हिसाब से शुरुआत हो सकती है। इसके साथ ही आपके जो लग्न से 10वें घर जो बनता है, यानी कि जहाँ पे मेष राशि है, वहाँ पे इस महीने बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव रहेगा। कैसे? आ, महीने के शुरुआती हफ्ते में राहु, शुक्र और बुध रहेंगे। 14 तारीख को सूर्य आ जाएंगे, 22 तारीख को बृहस्पति आ जाएंगे और शनि देव तो आपके 10वें घर को देखते ही रहेंगे। तो देखिए कितने सारे ग्रहों का प्रभाव आपके 10वें घर पे है, यानी कि अप्रैल का महीना आपके कार्य क्षेत्र में कुछ बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्रभाव देकर जाने वाला है। ये जो पूरा महीना है कहीं ना कहीं आपके करियर के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। शनि महाराज आपके अष्टम भाव में बने रहेंगे और शनि महाराज का अष्टम में होना कहीं ना कहीं सेहत के लिए अच्छा होता है, लेकिन जीवन में एक अनिश्चितता उत्पन्न करता है। सब कुछ अच्छा होते हुए भी इस पूरे महीने आपको कहीं ना कहीं एक अपूर्णता का भाव रहेगा, यानी कि पूर्णता की कमी रहेगी और वो आपको मानसिक लेवल पर बहुत परेशान करेगी। कई ऐसे कर्क के जातक होंगे जिनको जनवरी से बहुत ही अनईजी सा फील हो रहा होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि सब कुछ उनके साथ बुरा ही चल रहा होगा, कुछ अच्छा भी अगर हो रहा होगा तो उनको कुछ अच्छी अनुभूति उससे नहीं हो रही होगी या जीवन को बहुत अच्छी तरह से इंजॉय नहीं कर पा रहे होंगे। जीवन एक बंधन सा लगने लग गया होगा और ये प्रभाव अभी थोड़े टाइम रहेगा क्योंकि शनिदेव अष्टम में गोचर कर रहे हैं, विपरीत राजयोग बना रहे हैं, करियर के स्थान को देख रहे हैं, तो करियर में तो अच्छा करेंगे, आप आगे बढ़ पाएंगे, लेकिन मानसिक तौर से बहुत परेशान रहेंगे, बहुत सेंसिटिव रहेंगे। ये चीज़ें आपको परेशान करने वाली हैं। सूर्य दिग्बली हो रहे हैं। सूर्य दिग्बली कब होते हैं? जब वो 10वें घर में जाते हैं। मंगल और सूर्य दोनों ही 10वें घर में दिग्बली होते हैं। तो ये भी बता रहा है कि करियर के हिसाब से आपका ये महीना बहुत अच्छा है और जब सूर्य दिग्बली होते हैं तो व्यक्ति के पूरे जीवन में एक अथॉरिटी आ जाती है, कॉन्फिडेंस आ जाता है। तो ये महीना बता रहा है कि आपके पूरे व्यक्तित्व में हर एस्पेक्ट में कॉन्फिडेंस रहेगा, जिसका यदि आप लाभ उठा पाए तो आप अपने जीवन को बहुत आगे लेकर आगे लेकर जा सकते हैं। एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज इस महीने होने वाली है, वो है शुक्र का राशि परिवर्तन, और वो आपके कहाँ आएंगे? लाभ स्थान में, यानी कि 11वें घर में। और कहाँ आ रहे हैं? अपनी ही राशि में आ रहे हैं। ये बहुत ही स्ट्रांग लक्ष्मी योग है, बहुत ही स्ट्रांग धन योग है, बहुत ही स्ट्रांग लाभ योग है। शुक्र आपके लिए लाभ स्थान के साथ साथ चौथे घर के भी स्वामी हैं। वाहन खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, सबके लिए बहुत अच्छा है। शुक्र लाभ स्थान में बैठकर पंचम को देखेंगे, रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं, बहुत अच्छा है। इच्छा पूर्ति के लिए बहुत अच्छा है, इनकम के सोर्सेज को बढ़ाने के लिए अच्छा है। तो ये महीना कहीं ना कहीं अगर ओवरऑल देखूं तो आपके करियर और इनकम को लेकर बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। इन दोनों ही एरियाज में अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छे प्रभाव मिलेंगे। मंगल 12वें घर में बने रहेंगे पूरे महीने और मंगल योग कारक ग्रह है।
तो जो लोग विदेश से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, विदेश में जाना चाहते हैं, बहुत लोग ऐसे हैं जो विदेश में ऑलरेडी हैं लेकिन उनको वहाँ पे परमानेंट रेजिडेंस चाहिए लेकिन नहीं प्राप्त हो पाता, कुछ ना कुछ बाधाएं आती है। तो क्योंकि ये महीना आपके लिए हर एस्पेक्ट से आपको आगे लेके जाता हुआ दिख रहा है, तो आपको उस संबंध में भी, यानी कि बाहर सेटल होने के संबंध में भी कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। ध्यान आपको कब देना है? देखिए, बुध वक्री हो रहे हैं इस महीने 21 या 22 तारीख के आसपास, और बुध यहाँ पर राहु के साथ भी रहेंगे और ये 10वें स्थान में होगा। तो ये जो कुछ दिनों का समय है कि आपसे कार्यक्षेत्र में कुछ गलती हो सकती है। इसके साथ ही ये वो समय है जब आप पर झूठे आरोप भी लग सकते हैं और कुछ ना कुछ लोग जानबूझकर आपको तंग करेंगे। तो इस समय थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, अदरवाइज तो ये महीना अच्छा है। पॉजिटिव पॉइंट्स इस महीने के क्या है? जैसे अभी मैंने शुक्र की बात करी तो पैसा बहुत आता हुआ दिख रहा है, भाग्य साथ आपका अवश्य देगा और जीवन आगे बढ़ेगा। अगर जीवन स्टेगनेट सा हो गया था, रुक सा गया था, आगे बढ़ ही नहीं रहा था, ऐसा लग रहा था कि बस आगे जा ही नहीं सकते, ये महीना एकदम बदलाव लाएगा, चीज़ें आगे बढ़ेंगी, क्रिएटिव बहुत रहेंगे, स्ट्रेंथ बहुत रहेगी फिजिकल लेवल पर, मेंटल लेवल पर, और इसके साथ ही अपनी इमोशनल हेल्थ पर भी आप थोड़ा काम करना शुरू कर देंगे। और महीना जैसे जैसे आगे बढ़ेगा अपनी इमोशनल एस्पेक्ट को भी आप बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल कर लेंगे। नेगेटिव क्या हो सकता है? कभी कभी मैं पहले भी बता चुका हूँ, थोड़ा लेड बैक एटीट्यूड आ जाता है इनमें, कर्क में, और कभी कभी ये सोचते हैं चलो अभी नहीं किया तो अगली बार कर लेंगे। ये इस महीने बहुत भारी पड़ेगा क्योंकि महीना बहुत अच्छा है, कोई भी अपॉर्चुनिटी आती है किसी भी एरिया में उसको आपको ग्रैब करना है। आ, कई चीज़ों को नज़रअंदाज इस महीने करेंगे, इग्नोर करेंगे, वो इग्नोरेंस आपके लिए भारी पड़ सकती है। और इसके साथ ही गलत लोगों पर विश्वास इस महीने आप पर बहुत भारी पड़ सकता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। कुछ विशेष योग जो आपके लिए इस महीने बन रहे हैं, विपरीत राजयोग बनेगा आपका शनिदेव द्वारा, बहुत अच्छा प्रभाव देगा। इसके साथ ही आपके लिए शंख योग बन रहा है, पैसे के लिए बहुत अच्छा है, चामर योग है, कॉम्पिटिटिवनेस के लिए बहुत अच्छा है, और पाश योग है जो आपको वाणी के कारण कुछ अच्छा इस महीने दिलाकर जा सकता है। तो ओवरऑल कहूँ ये महीना बहुत अच्छा है। ज़्यादा फोकस आपका इस महीने करियर और पैसा कमाने पे ही रहने वाला है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। करियर की तरफ चलते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, ये महीना बहुत ही अच्छा है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ। और सबसे पहले तो ये जो महीना है, दसवां स्थान आपका बहुत सारे ग्रहों से प्रभावित रहेगा, राहु, शुक्र, बुध, सूर्य, बृहस्पति और इसके साथ शनि की दृष्टि, यानी कि बहुत ही इंपॉर्टेंट महीना रहेगा। चेंजेस लाने के लिए बहुत अच्छा है। अगर बहुत लंबे समय से आप जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे, कोई आपको जॉब प्राप्त ही नहीं हो रही थी, आज के टाइम में जो स्पेसिफिकली आज का आजकल का जो सिनेरियो चल रहा है जहाँ पे ले ऑफ्स बहुत हो रहे हैं, वहाँ पे लोग जो जॉब कर रहे हैं उसी से थोड़ा सा इनसिक्योर हैं कि कहीं चले ना जाएं, तो जॉब चेंज करना तो अपने आप में एक बड़ी बड़ा चैलेंज हो जाता है। लेकिन फिर भी कई ऐसे लोग हैं जो बहुत समय से जॉब चेंज करने के बारे में प्रयत्न कर रहे थे, उनके लिए जो अप्रैल का महीना है बहुत अच्छा हो सकता है। उनके लिए अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, अचानक से अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं और बहुत लाभकारी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। तो ये महीना करियर के संबंध में आपके लिए बहुत अच्छा है। और देखिए, बृहस्पति दसवें घर में आ रहे हैं, ये एक साल के लिए रहेंगे, तो ना केवल चेंज कुछ आएगा बल्कि बहुत अच्छा चेंज आएगा। कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके करियर को एक नई राह देगा, आपके करियर को बहुत तेज़ी से आगे लेकर जा सकता है। गुरु चांडाल योग भी दसवें घर में बनेगा, जो आज के टाइम में करियर के लिए बुरा नहीं होता। और क्योंकि राहु दसवें घर में ऑलरेडी बैठे हैं तो विदेश में जॉब प्राप्ति के लिए भी बहुत अच्छा महीना है। इसके साथ ही बृहस्पति क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो एक कर्म धर्माधिपति योग भी आपके दसवें घर में बना रहा है। सूर्य भी आपके दसवें घर में ही आके दिग्बली हो जाएंगे। तो ये बात तो समझ लीजिए कि अगर आपको करियर में अपना नाम बनाना है, जॉब चेंज करनी है, अच्छी जॉब प्राप्त करनी है, प्रमोशन प्राप्त करना है, तो उन सब चीज़ों के लिए महीना बहुत अच्छा है, बहुत सकारात्मक है। लेकिन ध्यान भी इस चीज़ का रखना है कि जब इतने सारे ग्रहों का प्रभाव होता है आ, किसी भाव में, तो वो ऊर्जा को कभी-कभी संभालना आसान नहीं होता। तो कभी-कभी आप बहुत परेशान भी हो सकते हैं कार्यक्षेत्र को लेकर और कई बार समझ नहीं पाएंगे कि क्या करना है। तो ये जो समझ नहीं पाए वाली बात है, ये 22 अप्रैल तक ज़्यादा तंग करेगी। उसके बाद क्योंकि बृहस्पति आ जाएंगे दसवें घर में, तो कई चीज़ों को कंट्रोल कर लेंगे। इस महीने की पॉजिटिव चीज़ें करियर में क्या हो सकती है? स्टेबिलिटी धीरे धीरे करके आती रहेगी। कई इच्छाएं आपकी पूरी हो सकती हैं करियर के संबंध में, एक बैलेंस आना शुरू हो जाएगा और बहुत शुभता रहेगी, भाग्य का बहुत साथ मिलेगा, पैसा बढ़ने की संभावना बहुत है, एक्स्ट्रा इनकम की संभावना बहुत है। और ये वो महीना है जब आप अपने कंफर्ट जोन से भी निकलेंगे हंड्रेड परसेंट। ये सारी बहुत अच्छी चीज़ें हैं। नेगेटिव क्या हो सकता है इस महीने? आ, हो सकता है कि आप वेट करते रहें, अभी ये अपॉर्चुनिटी आ रही है, चलो कोई नहीं, दो तीन दिन और वेट कर लेता हूँ, हो सकता है कोई और अच्छी अपॉर्चुनिटी आ जाए। वहाँ पर हो सकता है कुछ बहुत अच्छी अच्छा मौका आपके हाथ से निकल जाए। और ध्यान इस महीने आपको ये देना है कि अपने बर्ताव पर बहुत ध्यान देना है आपको, अपनी बॉडी लैंग्वेज पर, अपनी वाणी पर। आपको बहुत लोग गलत तरीके से परसीव करेंगे और आपकी बातों के मतलब अलग-अलग निकाले जा सकते हैं और वो बहुत गलत तरीके से लोगों के सामने प्रेजेंट किए जा सकते हैं। तो इस महीने जितना कम बोलेंगे और जितना अपने बॉडी लैंग्वेज को प्रोफेशनल रखेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। स्पेशली जब आप अपने ऑपोजिट जेंडर से बात करते हैं तो बहुत ध्यान आपको रखना है। अगर आप मीडिया से जुड़ा, फैशन से जुड़ा, फाइनेंस से जुड़ा, सॉफ्टवेयर से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं, महीना अच्छा है। बिजनेस की तरफ चलते हैं। बिजनेस के लिए महीना अच्छा ही दिख रहा है। कारण क्या है कि सप्तम भाव बिजनेस के लिए देखा जाता है और सप्तम भाव के स्वामी शनि हैं, वो विपरीत राजयोग बनाकर बैठे हैं और सप्तम भाव पर मंगल की दृष्टि है, मंगल योग कारक ग्रह है। तो ओवरऑल तो ये महीना बिजनेस के संबंध में आपके लिए बहुत अच्छा ही दिख रहा है।
आपके लिए इस महीने सूर्य जब दिग्बली होंगे, आपके चौ दसवें घर में आके बैठ जाएंगे, जो सप्तम से चौथा स्थान है, और बृहस्पति भी वहीं पे आ जाएंगे, तो ये महीना वो है जब आपके बिजनेस में बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस आ सकते हैं। और उससे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको बहुत अच्छे अच्छे क्रिएटिव आइडियाज़ आएंगे अपने बिजनेस में, और उनके बेसिस पर, उन आइडियाज़ के बेसिस पर आप अपने बिजनेस को बहुत तेज़ी से आगे लेकर जा सकते हैं। तो ये महीना बिजनेस के संबंध में बहुत ही शुभ दिख रहा है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। मंगल की दृष्टि कॉन्फिडेंस बढ़ाएगी बिजनेस में, और कुछ रिस्क भी आप इस महीने अगर लेंगे तो उसका भी आपको अच्छा रिजल्ट अपने बिजनेस में देखने को अवश्य मिलेगा। इस महीने की पॉजिटिव चीज़ें क्या हो सकती हैं? धन बहुत तेज़ी से आएगा। बिजनेस करते हैं किसी भी तरह का धन आपको बहुत तेज़ी से प्राप्त होगा। कुछ नई चीज़ें सीखने को आपको मिलेंगी अपने बिजनेस के संबंध में। आपकी ऊर्जा बहुत सकारात्मक रहेगी, फिजिकल ऊर्जा और मेंटल ऊर्जा में एक समन्वय रहेगा। आपकी कुछ इच्छाएं बिजनेस के संबंध में पूरी हो सकती हैं, आपके कुछ रुके हुए काम बिजनेस के संबंध में पूरे हो सकते हैं, और इसके साथ ही आपको कई जगह से अपने बिजनेस में हेल्प भी मिलेगी। जैसा मैंने कहा, आइडियाज़ बहुत आएंगे। ये वो महीना है जब आपको कोई ऐसा आइडिया आ सकता है जो आपके बिजनेस को एक अलग लेवल पर लेके जाएगा, और आइडियाज़ आज के टाइम में बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते ही हैं। तो ये सब दिख रहा है कि बिजनेस के लिए महीना बहुत पॉजिटिव है, आगे ही आपको लेकर जाएगा। इस महीने ध्यान किस चीज़ का रखना है? सबसे पहला ध्यान ये रखना है कि बुध वक्री हो रहे हैं और वो व्यापार के कारक होते हैं, तो कहीं ना कहीं उनका रिलेशन आ ही जाता है, और वो दसवें स्थान में वक्री हो जाएंगे और बहुत सारे ग्रहों के साथ होंगे। तो यहाँ पर कोई बड़ा रिस्क मत लीजिएगा, बड़ा चेंज मत लाइएगा 21-22 तारीख के आसपास। ये वो 3-4 दिन का समय है जहाँ पर आपको थोड़ा सा सहजता रखनी है, थोड़ा सा धैर्य रखना है। अदरवाइज ये पूरा महीना बिजनेस के लिए अच्छा है। नेगेटिव क्या हो सकता है? लॉ से छेड़छाड़, कुछ ना कुछ आपने छुपाने की कोशिश करी, जीएसटी, इनकम टैक्स, ऐसा कुछ छुपाने की कोशिश किया, या अगर आपको कोई नोटिस ऑलरेडी आया है उसको आपने लाइटली लिया, कुछ ना कुछ कानूनी संबंधित कार्यों में आपको प्रॉब्लम इस महीने आ सकती है। वही एक नेगेटिव चीज़ मुझे ज़्यादा दिख रही है। और कंफर्ट जोन को ना छोड़ना भी थोड़ा आपके लिए इस महीने बिजनेस में प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। अगर आप लिक्विड से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, अगर आप सॉफ्टवेयर से जुड़ा कुछ बिजनेस है आपका, टेक्नोलॉजी संबंधित कुछ बिजनेस है आपका, या पब्लिकेशन से जुड़ा कुछ कार्य है, तो लाभ होगा। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट, एक्सपेंसेस की तरफ। पहले इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं। महीने के शुरुआती 10 दिन जल्दबाजी से बचिएगा, आराम से धैर्यपूर्ण तरीके से आपको इन्वेस्टमेंट करनी है। जो महीने के बीच के 10 दिन है, यहाँ पे समय अच्छा रहेगा, यहाँ पे लाभ हो सकता है। और जो अंतिम दिन है महीने के 20 तारीख के बाद से, ये इन्वेस्टमेंट मार्केट को समझने के लिए बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल तो ठीक ठाक समय है। इनकम की बात करें तो देखिए, लाभ स्थान के स्वामी लाभ स्थान में 6 तारीख को आ जाएंगे, यानी कि शुक्र, और आपके धन स्थान के स्वामी यानी कि सूर्य, वो भी इस महीने अपनी उच्च की राशि में 10वें स्थान में आकर दिग्बली हो रहे हैं।
और अर्थ त्रिकोण को एक्टिवेट कर रहे हैं बृहस्पति महाराज 22 तारीख को आपके दसवें स्थान में आकर। तो ये महीना धन कमाने के संबंध में तो बहुत अच्छा है, अपने कार्य क्षेत्र से, बिजनेस से बहुत पैसा कमा सकते हैं। खर्चे खर्चे तो थोड़े बढ़ेंगे, लेकिन महत्वपूर्ण चीज़ों पर खर्चे होंगे। प्रॉपर्टी खरीदने पर, अपने घर को रेनोवेट करने पर, वाहन पर, इन सब पे खर्चे तो आपके होंगे। इसके साथ ही कपड़ों पर बहुत खर्चे होंगे, इच्छा पूर्ति पर बहुत खर्चे होंगे, दवाइयों पर बहुत खर्चे होंगे और ग्रॉसरीज के सामान पर इस महीने आपके खर्चे थोड़ा अत्यधिक हो सकते हैं। रिलेशनशिप की बात करते हैं। सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। महीना नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के हिसाब से ठीक दिख रहा है। बहुत संभावना है कि कुछ ना कुछ ऐसा सोर्स निकल सकता है, अंडरस्टैंडिंग भी बन सकती है कि दोबारा आपकी जो बातचीत बंद हो गई थी वो स्टार्ट हो सकती है। तो उस हिसाब से तो महीना अच्छा दिख रहा है। जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात है, उसकी भी संभावना इस महीने है। महीने के अंत में ज़्यादा संभावना नहीं रहेगी, इसलिए अगर आपको ट्राई करना है तो 20 तारीख से पहले पहले ट्राई कीजिएगा। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनकी बात करते हैं। पंचम भाव को देखा जाता है सबसे पहले। पंचम भाव के स्वामी मंगल हैं जो आपके लिए शुभ हैं, लेकिन वो पंचम से अष्टम में बैठे हुए हैं, यानी कि थोड़ी सी इंस्टेबिलिटी तो रहेगी। और पंचम भाव पर बृहस्पति की दृष्टि, शनि की दृष्टि भी रहेगी। ये बता रहा है कि बहुत ज़्यादा कुछ नेगेटिव तो नहीं रहेगा, लेकिन एक अनिश्चितता रहेगी, एक कंटेंटमेंट की कमी रहेगी रिलेशनशिप में, जो थोड़ा बहुत आपको तंग कर सकती है। लेकिन ओवरऑल मैं यही कहूँगा ज़्यादा कोई प्रॉब्लमेटिक महीना नहीं है रिलेशनशिप के लिए। चीज़ें आगे बढ़ेंगी, ठीक रहेंगी, अच्छा समय एक दूसरे के साथ स्पेंड कर पाएंगे। हाँ, थोड़ा मेंटल कंपैटिबिलिटी पे अवश्य काम कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी मुझे कमी दिख रही है। इस महीने की पॉजिटिव चीज़ें क्या है? एक दूसरे को समझ अवश्य पाएंगे, एक दूसरा की दूसरे की ऊर्जा को समझने का प्रयास करेंगे। ये प्रयास करना भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं। एक दूसरे की आदतों को समझने का प्रयास करेंगे, एक दूसरे की उन बातों को समझने का प्रयास करेंगे जो एक दूसरे को चुभती हैं, जो एक दूसरे को हर्ट करती हैं, और उन सब चीज़ों पर आप काम भी करना शुरू कर देंगे। और ये चीज़ें आपके पार्टनर की तरफ से भी होंगी। तो ओवरऑल कहूँ तो ये महीना रिलेशनशिप के हिसाब से ठीक ठाक ही दिख रहा है। थोड़ी बहुत मेंटल कंपैटिबिलिटी के इश्यूज आ सकते हैं। नेगेटिव पॉइंट्स क्या हो सकते हैं? कभी कभी कर्क वाले जातक होते हैं, ये गलत जगह पर गुस्सा करते हैं और बहुत गलत तरीके से रिएक्ट कर देते हैं, जो कि इनके नेचर के विरुद्ध है। वैसे शांत लोग होते हैं। इस महीने भी ऐसा दिख रहा है कि एक बहुत ही गलत समय पर आपका एग्रेशन टूटेगा अपने पार्टनर पर और उसके कारण बहुत बुरा हो सकता है। तो बस इस चीज़ का ध्यान रख लीजिएगा। जब भी गुस्सा आए तो ये मन में आ, सोचिएगा कि हाँ, इसको कंट्रोल किया जा सकता है, और उस टाइम पे कुछ ज़्यादा बोलिएगा मत। इस चीज़ पर आपने कंट्रोल कर लिया तो महीना ठीक ठाक जाएगा। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। मैरिड लाइफ के हिसाब से महीना ठीक ठाक सा दिख रहा है। आ, अगर सप्तम भाव को देखें तो सप्तम भाव पर मंगल की दृष्टि है।
मंगल क्योंकि योग कारक ग्रह है तो उनका दृष्टि यहाँ पे होना कोई बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव नहीं देगा, लेकिन मांगलिक दोष बना है, थोड़ा फिजिकल कंपेटिबिलिटी पर ध्यान दीजिएगा, वहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। और सप्तम के स्वामी क्योंकि अष्टम में है तो अनिश्चितता का भाव तो चलता रहेगा, सब कुछ ठीक होते हुए कभी कभी लगेगा कोई प्रॉब्लम है, शक बहुत करेंगे आप अपने लाइफ पार्टनर पर और उसके कारण भी थोड़ी प्रॉब्लम्स बढ़ सकती है। लेकिन अगर मैं टोटलिटी में देखूँ, ओवरऑल देखूँ तो बहुत ज़्यादा कुछ नेगेटिव नहीं है। अपने ऊपर धैर्य रखिएगा, व्यर्थ की चिंताओं से बचिएगा, ज़्यादा मत सोचना शुरू कर दीजिएगा और जब तक आपके पास कुछ कॉन्क्रीट ना हो तब तक शक मत कीजिएगा। तो ये महीना ठीक ठाक सा दिख रहा है मैरिड लाइफ के लिए, आ, क्योंकि सप्तम पर मंगल की दृष्टि है और मंगल आपके लिए पंचम भाव के भी स्वामी है। थोड़ा सा आपने अगर प्रयास किया तो चीज़ें बहुत आराम से ठीक हो जाती हैं, बस हो सकती हैं, बस सेंसिटिव रहिएगा और वाणी में बहुत सौम्यता रखिएगा। इस महीने के पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हैं? संतान प्राप्ति के योग बन सकते हैं, यानी कि कंसीविंग के लिए महीना अच्छा है। आ, वह लोग जो जानबूझकर आपकी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे थे, आपको उनके बारे में पता चल जाएगा और आप थोड़ा उनके बारे में सचेत हो जाएंगे। इसके साथ ही थोड़ा बहुत महीने के अंत की तरफ मेंटल कंपैटिबिलिटी भी अच्छी हो जाएगी और एक दूसरे की ऊर्जा को समझना शुरू कर देंगे। तो मैं यही कहूँगा कि महीना बहुत नेगेटिव नहीं है, सेंसिटिव है, ध्यान रखिएगा। व्यर्थ की चिंताओं से आपको बस इस महीने बहुत दूर रखना है। सप, सप्तम के स्वामी अष्टम में बने रहेंगे पूरे महीने, बल्कि लंबे समय तक। तो ये वही टाइम है जब अचानक से आपके मन में कुछ ख्याल आएगा और उसके बारे में सोच सोच कर आप अपनी मैरिड लाइफ को और प्रॉब्लमेटिक कर लेंगे। नेगेटिव पॉइंट्स क्या है? ईगो, थोड़ा सा ईगो आपका ज़्यादा बढ़ जाएगा अपने लाइफ पार्टनर के प्रति, बल्कि जब आप उनसे बात करेंगे तो आपको उनको ये लगेगा कि आपके अंदर ईगो बहुत है और वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। इसके साथ ही सेंसिटिविटी या सेंसिटिव टाइम का ख्याल नहीं रखना। कभी कभी ऐसे मौके आते हैं जब हमें चुप रहना चाहिए और कभी कभी कर्क की प्रॉब्लम ये होती है कि वो गलत समय पर अपना गुस्सा जाहिर कर देते हैं या गलत जगह पर गलत चीज़ें बोल देते हैं, तो वो इस महीने भी दिख रहा है मैरिड लाइफ में। तो इन सब चीज़ों का आपने अगर ध्यान रखा तो मैरिड लाइफ में ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। स्टूडेंट्स की तरफ चलते हैं। स्टूडेंट्स के लिए महीना ठीक ठाक ही दिख रहा है। एग्जाम्स की पहले बात कर लेंगे। महीने की शुरुआती दस दिन बहुत शुभ हैं, बीच के दस दिन भी बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं और जो अंतिम दिन है ये भी बहुत अच्छे, यानी कि एग्जाम्स के लिए तो पूरा महीना आपका अच्छा। आपका एग्जाम इस महीने कभी भी पड़े, समय बहुत अच्छा रहेगा। पंचम भाव स्टूडेंट्स का होता है और पंचम पर शनि और बृहस्पति दोनों की दृष्टि रहेगी बाईस तारीख तक, फिर बृहस्पति आगे चले जाएंगे। तो ये वो समय है जब आपके लिए कई कार्य बन सकते हैं, कई रुके हुए कार्य पूर्ण हो सकते हैं और बहुत कुछ नया सीखने को भी मिल सकता है, गाइडेंस भी बहुत अच्छी मिल सकती है। पंचम के स्वामी क्योंकि बारहवें में है तो जो लोग विदेश जाना चाहते थे उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है और ओवरऑल ये महीना सकारात्मक बहुत रहेगा।
स्टडी के लिए, स्टूडेंट्स के लिए। जो स्टूडेंट्स जॉब प्राप्त करना चाहते थे उनके लिए भी महीना बहुत अच्छा है, बहुत शुभ है। इस महीने आपको क्या क्या ध्यान रखना है? इस महीने आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना है, मेंटल हेल्थ का ज़्यादा ध्यान रखना है। वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, बैलेंस बना के रखना है। ऐसा नहीं कि अपने आप को इतना झोंक दिया कि इतने एग्जॉस्ट हो गए कि जब कुछ क्रूशियल मोमेंट्स आए, एग्जाम्स आए, तो आपके अंदर ऊर्जा ही नहीं है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। एक कंटिन्यूटी रखनी है। ऐसा नहीं कि एक दिन तो आठ घंटे पढ़ लिए, दूसरे दिन पढ़े ही नहीं, तो एक कंटिन्यूटी बना के रखनी है। और अगर आपका कोई एग्ज़ाम है उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन कि कहाँ पे एग्ज़ाम है, क्या क्या रूल्स हैं, रेगुलेशन है, वो भी सारी आप पहले ही पता करके रखिएगा, क्योंकि हो सकता है वहाँ पे कोई आपसे गलती हो जाए। तो ओवरऑल कहूँ तो महीना अच्छा ही है, शुभ है, लाभ उठाइएगा। सेहत की बात करते हैं। सेहत के हिसाब से ठीक ठाक सा महीना है, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स तो रहती ही हैं। इस महीने ओवरऑल आपको blood disorders, sleep disorders, low BP की प्रॉब्लम, जिनको लो बीपी रहता है उनको ज़्यादा दिक्कत इस महीने रहेगी, और इन्फेक्शंस ओवरऑल इस महीने ज़्यादा तंग करेंगे। जो महीने के शुरुआती दस दिन है यहाँ पर नसों की प्रॉब्लम, सर से संबंधित प्रॉब्लम और पेट के प्रॉब्लम तंग करेगी। जो महीने के बीच के दस दिन है यहाँ पर चेस्ट से संबंधित प्रॉब्लम और स्किन डिसऑर्डर्स और जोड़ों के दर्द। जो महीने के अंतिम दिन है यहाँ पर दोबारा पेट की प्रॉब्लम्स, बाहर का खाना पीना बहुत भारी पड़ सकता है, थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। इसके साथ ही आँखों की प्रॉब्लम्स भी महीने के अंतिम भाग में बहुत तंग करेंगी। उपाय की बात कर लेते हैं। कुछ सरल उपाय आपको करने हैं। अप्रैल के शुरुआती दो तीन दिन में ही उपाय कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। आपको शिव मंदिर जाना है, शिवलिंग का पहले गंगा जल से अभिषेक करना है, फिर शिवलिंग पर चंदन का विलेपन करना है और कुछ चंदन के तेल की बूंदें भी डालनी है। ये सब करने के बाद आपको शिवलिंग के सामने चार घी के दिए अर्पण करने हैं और फिर वहां बैठकर आपको ओम नीलकंठाय नमः और ओम रुद्राय नमः, इन दोनों ही मंत्रों का 108 108 बार जाप करना है और मंदिर में कुछ दक्षिणा अर्पण करके आनी है। ये उपाय आप कर लेंगे तो महीना आपके लिए ओवरऑल अच्छा ही जाएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।